तो स्वागत है आप सभी का Sunday talk के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज का ये Sunday talk आप सभी लोगों के लिए काफ़ी प्रभावी होने वाला है, सभी लोगों के लिए। क्यों? क्योंकि आज का ये जो Sunday talk का वीडियो है ना, ये उन सभी प्रॉब्लम्स के ऊपर है जो प्रॉब्लम लगभग सभी स्टूडेंट के साथ एग्ज़ाम देने के दौरान या फिर एग्ज़ाम देने के बाद देखने को मिलती है। जी हाँ, अभी ट्वेल्थ वालों का एग्ज़ाम चल रहा है और बहुत सारे ट्वेल्थ क्लास के ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका एग्ज़ाम कंप्लीट भी हो गया होगा, अभी टेंथ क्लास का एग्ज़ाम होना बाकी है। तो एग्ज़ाम देने के दौरान स्टूडेंट जिस तरह की गलतियाँ करते हैं और किए भी हैं, हमारे कमेंट बॉक्स में ढेर सारा कमेंट भी आया है, मैम मैं signature करना भूल गई हूँ तो मेरा रिज़ल्ट आएगा कि नहीं आएगा, बताइए मेरे रिज़ल्ट के साथ क्या होगा, मैंने गलत सेट भर दिया है, सेट जे की जगह मैं सेट एच भर दिया हूँ, तो बताइए मेरा रिज़ल्ट पेंडिंग में तो नहीं चला जाएगा, क्या होगा मेरे रिज़ल्ट के साथ, आखिर क्या होगा मेरे रिज़ल्ट के साथ, मैं अटेंडेंस बनाना भूल गई हूँ, मैं तो रोल कोड डाला हूँ लेकिन रोल नंबर डालना भूल गई हूँ, तो क्या होगा, मेरा रिजल्ट आएगा कि नहीं आएगा, तरह तरह के क्वेश्चन। तो एग्ज़ाम के पहले दिन से लेकर एग्ज़ाम के आखिरी दिन तक एग्ज़ाम देने के दौरान स्टूडेंट कुछ इसी तरीके से गलतियां करते हैं, कुछ ऐसा ही मिस्टेक करते हैं जो कि आगे चलकर उनके लिए प्रेशर बन जाता है। और जब तक उनका रिजल्ट नहीं आता है ना, तब तक वो इसी प्रेशर और टेंशन में जी रहे होते हैं और एक तरह से उनकी ज़िंदगी कुछ समय के लिए प्रेशर कुकर बन जाती है, ठीक है, जिसमें हमेशा प्रेशर और टेंशन बना रहता है कि पता नहीं हमारा रिजल्ट आएगा कि नहीं आएगा। तो वो सारे कॉमन मिस्टेक जो स्टूडेंट एग्जाम देने के दौरान करते हैं मैं यहाँ पर लिख दी हूँ, और इन्हीं सभी मिस्टेक में से स्टूडेंट कोई ना कोई एक दो मिस्टेक करते हैं और वही मिस्टेक उनके लिए एक प्रॉब्लम यानी कि टेंशन बन जाता है। हालांकि सभी देखिए हंड्रेड परसेंट में से केवल चार पाँच परसेंट ही ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो कि इन सभी मिस्टेक में से एक भी मिस्टेक नहीं करते हैं, मतलब कि इन सभी प्रॉब्लम में से एक भी प्रॉब्लम उनके साथ नहीं होता है, वो एक भी गलती नहीं करते हैं, वो अपना ओ एम आर शीट अच्छे से भरते हैं, आंसर शीट अच्छे से भरते हैं, अच्छे से एग्जाम देते हैं और वापस आ जाते हैं और हैप्पी हैप्पी अपने रिजल्ट का इंतज़ार करते हैं। लेकिन, लेकिन हंड्रेड परसेंट में से नाइन्टी फाइव परसेंट स्टूडेंट, पंचानवे प्रतिशत ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो कि यहाँ पर मैं मेनली दस प्रॉब्लम यानी कि दस मिस्टेक लिख दी हूँ, तो ये सभी मिस्टेक में से एक दो मिस्टेक ज़रूर करते हैं और इसके वजह से वो टेंशन और प्रेशर में रहते हैं हमेशा, ठीक है ना। तो यहाँ पर दस मिस्टेक मैं लिख दी हूँ जो कि मतलब कि स्टूडेंट इन सभी मिस्टेक में से कोई ना कोई एक दो मिस्टेक ज़रूर करते हैं और वही मिस्टेक उनके ज़िंदगी में एक प्रॉब्लम की तरह दिखाई देता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आज के इस वीडियो में इन सभी प्रॉब्लम का सल्यूशन तो आप लोगों को पता चलेगा। आप लोगों ने इन सभी गलतियों में से कोई एक गलती किया है, इन सभी प्रॉब्लम में से कोई भी आप लोगों के साथ प्रॉब्लम है तो आज के इस वीडियो में आप लोगों का कंप्लीट सोल्यूशन मिलेगा कि आप लोगों का रिजल्ट के साथ क्या होने वाला है, कि आप लोगों का रिजल्ट आएगा कि नहीं आएगा, ये आप लोगों को पता चलेगा। आप लोग टेंशन नहीं लीजिए, शांति से इत्मीनान से आप लोग कंप्लीट वीडियो को अंत तक देखिए, बिना स्किप किए आप लोग को स्टार्टिंग से लेकर अंत तक देखना है और हर एक प्रश्न का मैं उत्तर दूंगी, हर एक प्रॉब्लम का मैं सोल्यूशन बताऊंगी, आप लोग को ध्यान से सुनना है। एक तो स्टूडेंट जो है काफ़ी प्रेशर में रहते हैं क्योंकि उनका एग्ज़ाम नज़दीक होता है, पहले से ही वो खाते पीते नहीं हैं, दुबले पतले हो जाते हैं एग्ज़ाम की तैयारी करते करते, और जब एग्ज़ाम देते हैं तो इन्हीं मिस्टेक में से कोई एक दो मिस्टेक कर देते हैं, जिसकी वजह से एग्ज़ाम दे लेने के बाद भी वो प्रेशर और टेंशन में रहते हैं जब तक कि उनका रिजल्ट नहीं आता है, तो और भी ज़्यादा दुबले पतले हो जाते हैं। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए तो मैं आज के इस वीडियो में आप लोगों का सारा कंफ्यूजन और सारा टेंशन दूर करने वाली हूँ। तो सोचिए मैं आप लोगों के हेल्थ का भी कितना ध्यान रखती हूँ। एग्जाम की प्रिपरेशन कराने के साथ साथ, पढ़ाने के साथ साथ सेहत का भी ध्यान रखना ज़रूरी होता है। और अगर आप लोगों को लगता है कि हाँ muskaan mam हमारे लिए इतना ज़्यादा सोचती है, तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक करें और जितना ज़्यादा हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि इन सभी मिस्टेक में से कोई स्टूडेंट मिस्टेक किया है और वो प्रॉब्लम में है, टेंशन में है, तो आज का ये वीडियो देखकर उसका टेंशन दूर हो जाए, उसका प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल जाए, ठीक है ना। और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत ही अच्छा बात मैं आप लोगों को बता रही हूँ, ठीक है। So now without any delay let's go to start. सबसे पहले तो स्टार्टिंग में ही मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ, अगर आप ये सभी मिस्टेक किए हैं, यानी कि ये सारा गलती करके बैठे हुए हैं आप, तो फिर मैं आप लोगों को पेंडिंग में नहीं रखना चाहती हूँ। आप लोगों का रिजल्ट नहीं होने वाला है, आप लोगों का रिजल्ट नहीं होगा, ठीक है। आप फेल हैं, पहले ही मैं बोल दे रही हूँ। आप लोग खुद सोचिए ना, ये सारा गलती करके बैठे हुए हैं और फिर भी आप चाहते हैं कि हमारा रिजल्ट हो जाए। अगर किसी इंसान में सभी बुराइयां हैं तो हमें उसको बुरा कहने में क्या दिक्कत है, और अगर किसी इंसान में सारी अच्छाइयां हैं तो उसको हमें अच्छा कहने में को, भी कोई दिक्कत नहीं है। उसी तरह जिस इंसान में थोड़ी बहुत अच्छाइयाँ हैं, थोड़ी बहुत बुराइयाँ हैं, तो हम उसको अच्छा भी कह सकते हैं, बुरा भी कह सकते हैं। बाहर से थोड़ी सी नॉइजिंग आ रही है, इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगी, लेकिन आप लोग हमारी बात पर ज़रा ध्यान दीजिएगा। इन द सेम वे मैं आप लोग सभी लोगों से ये कहना चाहती हूँ कि यहाँ पर मैं ये सभी मिस्टेक को लिख दी हूँ। ये सारी गलती अगर आपने की है, सारी गलती करके आप लोग बैठे हैं, तो फिर आप लोगों का रिजल्ट नहीं होने वाला है। आप रिजल्ट का इंतज़ार मत कीजिए, अब अगले एग्जाम की तैयारी कीजिए। नया बैच हमारा स्टार्ट होने वाला है, जुड़ जाइए उसमें, ठीक है। या फिर पिछला वीडियो जो है उसको देखकर तैयारी स्टार्ट कर दीजिए फिर से, ठीक है, क्योंकि आपका रिजल्ट नहीं होगा, ये बात आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और अगर आप इन सभी मिस्टेक में से एक भी गलती नहीं किए हैं तो खैर कोई दिक्कत नहीं है, आप हैप्पी हैप्पी अपने रिजल्ट का इंतज़ार कीजिए एकदम खुशी से, ठीक है। लेकिन अगर आप इन सभी मिस्टेक में से कोई एक दो मिस्टेक किए हैं तो फिर वो किस हद तक सही है, किस हद तक गलत है, चलिए समझते हैं। और आप लोग का रिजल्ट आएगा कि नहीं आएगा फटाफट हम लोग समझ लेते हैं। और उसके बाद से एक और बात बता देना चाहती हूँ कि ये दसों मिस्टेक में से कुछ ऐसे एक दो खतरनाक मिस्टेक है ना, अगर आप वो मिस्टेक किए हैं ना तो भी आप लोगों का रिजल्ट नहीं होगा। जी हाँ, तो भी आप फेल होंगे, वो मैं आप लोगों को बताऊंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहला मिस्टेक क्या है कि ओ एम आर में सेट लिखना भूल गए हैं, तो अब क्या होगा, क्या मेरा रिजल्ट आएगा या फिर नहीं आएगा, पेंडिंग में चला जाएगा, क्या होगा? तो सुनिए ध्यान से, अगर आप अपने ओ एम आर सीट में सेट लिखना भूल गए हैं कि आपका सेट ए है कि बी है कि सी है कि डी है कि ई है कि एफ है कि जी है कि एच है, जो भी आप लोगों का सेट है, आप अपने ओ एम आर शीट में सेट लिखना भूल गए हैं, तो फिर आप लोगों को घबराने की ज़रूरत नहीं है, टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर होता है क्रॉस चेकिंग। जरा यहाँ पर मैं आप लोगों को अच्छे से विस्तार से बता दे रही हूँ। देखिए यहाँ पर स्टूडेंट जो है ना दो तरह से गलती करते हैं, क्योंकि ओ एम आर शीट में ना सेट लिखने के लिए भी आता है और गोला रंगने के लिए भी आता है। मतलब कि आपका जो भी सेट है आपको लिखना भी पड़ता है कि हमारा ये सेट है, और वो वाला सेट का गोला भरना भी पड़ता है। मान लीजिए आप लोगों का सेट जी है तो आप लोगों को सेट जी लिखना भी पड़ेगा और जो जी वाला गोला है ना उसको रंगना भी पड़ेगा, भरना भी पड़ता है। आप लोगों का मान लीजिए सेट सी है तो आप लोगों को सेट सी लिखना भी पड़ता है और सी वाला गोला भरना भी पड़ता है, रंगना भी पड़ता है। तो यहाँ पर स्टूडेंट दो तरह के मिस्टेक करते हैं। पहला मिस्टेक कि वो लिखने की जगह पर लिख तो देते हैं कि हमारा सेट ये है, लेकिन गोला को नहीं भरते हैं, गोला को भरना भूल जाते हैं, रंगना भूल जाते हैं। और दूसरा मिस्टेक ये होता है कि वो गोला को तो भर देते हैं लेकिन सेट लिखना भूल जाते हैं। जहाँ पर लिखने वाला होता है ना वहाँ पर लिखते नहीं है, भले ही गोला को भर देते हैं। तो अगर आप इन दोनों मिस्टेक में से कोई मिस्टेक किए हैं तो ध्यान से सुनिए आपके साथ क्या होगा, ध्यान से सुनिएगा, उतना डरने की ज़रूरत नहीं है। देखिए अगर आपने गोला को भर दिया है और आपने लिखा नहीं, जहाँ पर लिखा जाता है सेट को वहाँ पर आपने सेट नहीं लिखा है, सिर्फ आपने गोला को भर दिया है, गोले को रंग दिया है, तो आप लोगों को घबराने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि आप लोगों को पता होना चाहिए ओ एम आर जो मशीन होता है ना वो गोले को ही रीड करता है। तो आपने गोला तो भर ही दिया है, भले ही आप सेट लिखे हैं या फिर नहीं लिखे हैं, गोला को भर दिए हैं ना, तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। आप लोग टेंशन फ्री हो जाइए, आप लोग का रिजल्ट एकदम बनकर तैयार होगा, आप लोग का रिजल्ट आएगा, पक्का आएगा, घबराने वाली कोई बात नहीं है, क्योंकि आप गोला को रंगे हैं और ओ एम आर मशीन गोला को ही रीड करता है, तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। अब बात करते हैं कि हम गोला को नहीं रंगे हैं लेकिन लिखने वाले की जगह पर लिख दिए हैं, मतलब लिखे हैं लेकिन गोला को नहीं भरे हैं, तो भी आप लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। भले ही आप गोला को नहीं भरे हैं लेकिन लिख तो दिए हैं ना कि आपका कौन सा सेट है, तो भी आप लोगों का रिजल्ट आ जाएगा, एकदम घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब बात आती है कि हम ना तो सेट लिखे हैं और ना ही गोला को भरे हैं, तो अब क्या होगा मैम, हम तो दोनों छोड़ दिए, यानी कि ओ एम आर शीट में सेट लिखना ही भूल गए हैं, ना लिखे हैं और ना गोला को रंगे हैं, तो फिर क्या होगा? तो यहाँ पर होता है वही क्रॉस चेकिंग। क्रॉस चेकिंग का मतलब होता है कि आपका जो ओ एम आर शीट जो होता है उसको ओ एम आर मशीन में डाल दिया जाता है, और ओ एम आर जो मशीन होता है ना उसमें सभी सेट होते हैं, तो एक एक करके सभी सेट के आप सभी सेट को आपके ओ एम आर शीट पर अप्लाई किया जाता है, और जिस सेट से ज़्यादा क्वेश्चन का आंसर सही होता है उसी सेट को सही सेट मानकर आप लोग का रिजल्ट बना दिया जाता है। मतलब एक बार फिर से सुनिए, नॉर्मली होता ये है ना कि ओ एम आर मशीन जो होता है ना उसमें सभी सेट होते हैं, set A B C D E F G करके, ठीक है, और जितना भी ओ एम आर शीट आया रहता है, स्टूडेंट एग्जाम दिए रहते हैं, तो सभी को एक एक जगह इकट्ठा किया गया रहता है, set A set B set C करके। और जो सेट ए वाला ओ एम आर मशीन होता है उसमें सेट ए वाले को डाल दिया जाता है, सेट बी वाले में सेट बी वालों को डाल दिया जाता है, सेट सी वाले में सेट सी वाले को डाल दिया जाता है। इस तरह करके आप लोगों का O M R sheet checking होता है। लेकिन जैसा कि आपने ओ एम आर शीट में सेट नहीं डाला है कि आपका कौन सा सेट है, तो फिर कौन से वाले OMR machine में डाला जाएगा, कौन से सेट में डाला जाएगा, ये तो पता ही नहीं है। तो वही मैं बताना चाहती हूँ कि यहीं पर होता है क्रॉस चेकिंग, यानी कि आपका जो OMR sheet है जिस पर आप सेट लिखे ही नहीं है कि कौन सा सेट है, तो बस आप लोगों का OMR जो शीट है उसको मशीन में लगा दिया जाता है और हर एक सेट अप्लाई किया जाता है, यानी कि सेट ए में डाला जाता है, फिर देखा जाता है कि कितना सही हुआ, फिर बी में डाला जाता है, फिर सी में, फिर डी में, ठीक है। इस तरह करके हर सेट आपके OMR sheet पर अप्लाई किया जाता है और जिस सेट से ज़्यादा क्वेश्चन सही होता है उसी सेट को सही सेट मानकर आप लोगों का रिजल्ट बना दिया जाता है। तो I hope आप लोगों को अब समझ में आ गया होगा, जिस सेट से ज़्यादा क्वेश्चन का आंसर आपका सही होगा उसी को सही सेट मानकर आप लोगों का रिजल्ट बन जाता है। तो इसी को क्या कहते हैं, क्रॉस चेकिंग कहते हैं। देखिए बिहार बोर्ड कभी नहीं चाहता है कि स्टूडेंट का रिजल्ट खराब हो, हमेशा Bihar board quality of result देने की कोशिश करता है। तो आप लोग टेंशन ना लें, अगर आप OMR sheet में सेट लिखना भूल गए हैं तो भी आप लोग का रिजल्ट आएगा, पक्का आएगा, आप लोग टेंशन फ्री हो जाएं, ठीक है ना। अब आप लोग को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आज का ये वीडियो देख लिए, इस पहले क्वेश्चन का आंसर I hope आप लोगों को मिल गया होगा, पहले प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल गया होगा और इसके साथ साथ दो तीन और प्रॉब्लम थे, मिस्टेक थे, उसका भी मैं आप लोगों को सोल्यूशन बता ही दी। समझ में आ रहा है तो देखिए वीडियो को लाइक बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक ज़रूर करें अभी तक लाइक नहीं किया है तो, और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें ताकि कोई भी प्रॉब्लम किसी भी स्टूडेंट के साथ हो तो वो आज के इस वीडियो को देखकर उसको सही सोल्यूशन मिल पाए, ठीक है ना। तो जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला जो मिस्टेक है ना वो ये है कि गलत सेट भर दिए हैं, तो अब क्या होगा। गलत सेट भर दिए हैं, देखिए यहाँ पे भी दो कंडीशन आता है, दो तरह के मिस्टेक। पहला मिस्टेक तो ये होगा कि वो लिखने वाले जहाँ पर सेट लिखा जाता है वहाँ पर तो सही लिखते हैं लेकिन गलत गोला भर देते हैं। जैसे कि सेट जे है तो लिखने वाली जगह पर तो सेट जे लिख दिए, लेकिन गोला भरने वाला जो होता है ना, गोला को गलत भर दिया, यानी कि जे की जगह उन्होंने एच गोला रंग दिया, गोला को गलत भर दिया। तो पहला मिस्टेक ये होता है कि लिखने वाले की जगह पर तो सही सेट लिखते हैं लेकिन गलत गोला भर देते हैं। और दूसरा मिस्टेक ये होता है कि गोला सही भरते हैं लेकिन लिखते जहाँ पर लिखने वाला सेट होता है ना, मतलब सेट जहाँ पर लिखा जाता है वहाँ पर गलत सेट लिख देते हैं। तो ये दो कंडीशन होता है, दो मिस्टेक। यहाँ पर ध्यान से सुनिए, अगर आप गोला सही भरे हैं, लिखे गलत हैं, सेट गलत लिख दिए हैं लेकिन गोला सही भरे हैं, तो घबराने वाली कोई बात नहीं है, क्योंकि जैसा कि मैं आप लोगों को बताई, point to be noted, OMR machine जो होता है ना वो गोले को ही रीड करता है। तो आप भले ही लिखने वाली जगह पर सेट को गलत लिखे हैं लेकिन गोला को तो सही भरा है ना आपने, तो मशीन जो है ना वो गोले को ही रीड करता है। तो आप लोग की कॉपी अच्छे तरीके से जाँच होगी, कोई घबराने वाली बात नहीं है, आप लोग का रिजल्ट बनकर आएगा, ठीक है, और बहुत बढ़िया रिजल्ट बनेगा। लेकिन अगर, अगर आप लिखे सही हैं, यानी लिखने वाली जगह पर सही लिखे हैं और गलत गोला भर दिए हैं, ठीक है, अगर आपने गोला गलत भर दिया है तो मैं आप लोगों को बताई ना, OMR machine जो होता है वो गोले को ही रीड करता है। तो उस वक्त जो आप गलत गोला भरे हैं ना उसी सेट को वो रीड करेगा, जो आप गलत सेट भरे हैं, जिस गोले को भरे हैं उसी सेट को रीड करेगा और उसी सेट से आपका जो है ना कॉपी यानी कि OMR sheet जाँच होगी। तो इस यहाँ पर जो है ना गलत सेट, अब जैसा कि आप गलती किए हैं तो गलती का भुगतान भी तो करना पड़ेगा ना। लिख दिए हैं गलत, और भरे हैं सही, मतलब गोला को रंगे हैं सही, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अगर आपने गोला ही गलत भर रखा है और लिखे हैं सही, तो यहाँ पर टेंशन वाली बात है, क्योंकि आप गोला को गलत भर दिए हैं और ओ एम आर मशीन जो होता है ना, गोले को ही रीड करता है, तो अब उसी सेट से आपका जो है ना कॉपी की जांच होगी। तो इससे होगा ये कि आप लोगों का नंबर कम हो जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं है, रिजल्ट में कोई गड़बड़ी नहीं होगी, आप लोगों का रिजल्ट आएगा। हो सकता है कि जिस सेट से, मतलब जो आपका रियल सेट था उस हिसाब से आप क्वेश्चन का आंसर लगाए थे, अब सेट बदल जाएगा तो आपका क्वेश्चन ज़्यादातर गलत होगा। तो ये होता है आपके साथ, लेकिन रिजल्ट में कोई दिक्कत नहीं है, रिजल्ट आप लोग का आएगा, ठीक है। तो ये हो गया दूसरा क्वेश्चन। अब तीसरे प्रॉब्लम की तरफ बढ़ते हैं। तीसरा जो मिस्टेक है वो ये होता है, स्टूडेंट कहते हैं कि मैं रोल कोड लिखना भूल गया, तो अब क्या होगा। तो देखिए, रोल कोड अगर आप लिखना भूल गए हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, रोल नंबर तो आप लोग लिखे होंगे ना, तो घबराने वाली बात नहीं है, आप लोग का रिजल्ट बन जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है कि रोल नंबर लिखना भूल गए हैं, तो देखिए अगर आप रोल नंबर लिखना भूल गए हैं तो यहाँ पर दिक्कत वाली बात है, क्योंकि रोल कोड नहीं है तो चल जाएगा, काम चल जाएगा आपका, लेकिन अगर आप लोग रोल नंबर ही नहीं डाले हैं, जो कि मेन है, रोल नंबर ही नहीं डाले हैं, तो फिर मैं यहाँ पर आप लोगों को हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं दे सकती कि आप लोगों का रिजल्ट आएगा ही आएगा। लेकिन बस मैं यहाँ पर इतना कह सकती हूँ कि यहाँ पर आप लोगों को जो बचाने का काम करेगा ना, वो करेगा आपका अटेंडेंस। जो बीच में अटेंडेंस आता है और जहाँ पर आप सिग्नेचर करते हैं, वो अटेंडेंस ही आप लोगों को बचाने का काम करेगा। इतना बड़ा गलती भी तो किए हैं, इतना बड़ा कांड किए हैं, रोल नंबर ही लिखना भूल गए, बताइए ऐसा कौन करता है। तो बस मैं यहाँ पर आंशिक रूप से आप लोगों को सेटिस्फिकेशन देना चाहती हूँ, संतुष्ट करना चाहती हूँ कि यहाँ पर अगर आप रोल नंबर लिखना भूल गए हैं तो फिर आप लोगों को बचाने का काम कौन करेगा, अटेंडेंस करेगा, और हो सकता है कि आप लोग का रिजल्ट आ जाए, ठीक है ना। तो अब ये सोचकर आप लोगों को एकदम खुश नहीं हो जाना है और पूरा टेंशन फ्री ही नहीं हो जाना है। देखिए रोल कोड छोड़ दिए रहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं रहता, क्योंकि रोल नंबर रहता है तो उसके हिसाब से हो जाता है, लेकिन अगर आपने रोल नंबर ही छोड़ दिया है तो फिर यहाँ पर टेंशन वाली बात आ जाती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले मिस्टेक की तरफ। अगला मिस्टेक है कि पचास की जगह सत्तर प्रश्न बना दिए हैं, अब क्या होगा। बहुत ही अच्छा ये क्वेश्चन है और ज़्यादातर स्टूडेंट जो है ना यही मिस्टेक करते हैं। हालांकि ये कोई बड़ा मिस्टेक नहीं है, इससे आप लोग का नंबर कटने वाला नहीं है। पचास की जगह आपने सत्तर, साठ, अस्सी, नब्बे, यहाँ तक कि सौ में सौ अपने ऑब्जेक्टिव बना दिया है, तो घबराने वाली कोई बात नहीं है, आप लोगों का नंबर नहीं कटेगा या फिर आप लोगों का रिजल्ट पेंडिंग में नहीं जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। बस होता ही है ना कि अगर आप पचास बना कर आते हैं जिस पर आप लोगों का हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस रहता है कि हाँ इसका यही आंसर होगा, आप सिर्फ पचास बना कर चले आते हैं, तो उसी पचास को काउंट करके आ, आप लोगों का उसमें जितना भी आंसर सही होता है आप लोगों का रिजल्ट बना दिया जाता है और बाकी गलत आंसर को हटा दिया जाता है। लेकिन अगर आप पचास के जगह सत्तर बना दिए हैं, मतलब पचास से एक्स्ट्रा बना दिए हैं, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, यहाँ तक कि सौ में सौ, तो होता क्या है, और कुछ नहीं होता है, स्टार्टिंग से लेकर 50 तक काउंट कर लिया जाता है और उस बीच आप लोगों के क्वेश्चन का जितना आंसर सही हो उसका रिजल्ट बन जाता है और गलत आंसर को हटा दिया जाता है। इसी तरीके से होता है। अब स्टूडेंट यही सोचकर एक्स्ट्रा बना देते हैं कि हमें एक्स्ट्रा नंबर मिल जाएगा, इससे कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है, बल्कि नुकसान ही है। आप यही सोचकर एक्स्ट्रा बना दिए होंगे ना कि इससे हमें नंबर मिल जाएगा, लेकिन फ़ायदा क्या, वो तो स्टार्टिंग से लेकर 50 तक गिनता है और उस बीच जिस भी क्वेश्चन का आंसर सही हुआ उसको रिजल्ट बना दिया जाता है और गलत को छोड़ दिया जाता है। उसके आगे आप बनाए हैं कि नहीं बनाए हैं, वो सही भी होगा तो उसको काउंट नहीं किया जाएगा। 50 से एक्स्ट्रा आप 70 बनाए हैं, 60 बनाए हैं, आगे बनाए हैं तो उससे कोई मतलब ही नहीं है। आप सही बनाए हैं तो उससे कोई फ़ायदा है, जबकि स्टार्टिंग से 50 ही ठो काउंट किया जा रहा है और 50 ही क्वेश्चन का चेकिंग होता है, उसमें जितना सही होता है उतना आप लोग को नंबर दे दिया जाता है और गलत है उसको छोड़ दिया जाता है। अब उसके आगे आप 70 बनाए, 80 बनाए हैं, अगर आप सही बनाए तो उससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। आगे बढ़ते हैं। अगला जो मिस्टेक है वो ये है कि ओ एम आर खाली छोड़कर आ गए। लो, ओ एम आर खाली छोड़कर आ गए, मतलब कि रोल कोड, रोल नंबर कुछ भी नहीं भरा आपने, सिर्फ आप लोग आंसर लिख कर आए हैं, आंसर भर कर आए हैं। ताज्जुब की बात है। यहाँ पर मैं कहना चाहती हूँ कि एक होता है कॉन्फिडेंस और एक होता है ओवर कॉन्फिडेंस। इंसान को कॉन्फिडेंस में ही जीना चाहिए और कॉन्फिडेंस के साथ ही कोई काम करना चाहिए, क्योंकि over confidence cause heavy accident, आप लोग जानते होंगे। अगर आप ओ एम आर को खाली छोड़कर आ गए हैं, इसका मतलब आप एग्ज़ाम देने के लिए एग्ज़ाम सेंटर पर गए थे तो आप सिर्फ आंसर के पात्र बनकर गए थे कि मैम क्वेश्चन कोई भी हो हम आंसर बिल्कुल सही सही लिख कर आएंगे, भले ही मैं रोल कोड और रोल नंबर लिखना ही क्यों ना भूल जाऊं, लेकिन आंसर बिल्कुल सही लिख कर आऊँगा। तो सही किया आपने, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा, वेल डन, कॉन्ग्रेचुलेशन, आपका रिजल्ट नहीं होने वाला है। जी हाँ, इतना बड़ा धमाका करके आए हैं आप। बताइए, आप ओ एम आर शीट को खाली छोड़कर किसके लिए आए हैं? एग्जामिनर के लिए। एग्जामिनर भरेगा आपका नाम, आपका रोल कोड, रोल नंबर सब कुछ वो जानता है, भर देगा। वाकई में आप लोग खुद सोचिए, ये कितना बड़ा मूर्खता वाला काम है, सबसे बड़ा बेवकूफ़ी वाला काम किया है। अगर आप भी इतना बड़ा कांड किए हैं, ओ एम आर शीट को खाली छोड़कर आ गए हैं, तो समझिए कि आप लोग का रिजल्ट नहीं होने वाला है। अब आप लोग रिजल्ट का इंतज़ार मत कीजिए, अगले एग्जाम की तैयारी कीजिए, अगले साल की। नया बैच हमारा स्टार्ट होने वाला है, उसमें जुड़ जाइए, या फिर पिछले वीडियो को देखकर आप लोग अभी से ही तैयारी करना शुरू कर दीजिए। बताइए, इतना बड़ा बेवकूफ़ी वाला काम कोई कैसे कर सकता है? ओ एम आर शीट को खाली छोड़कर चले आए। आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 है कि डबल गोला रंग दिए। अगर आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में एक ही जो सही आंसर होता है उसी गोले को रखना रंगना पड़ता है। अगर आपने डबल गोला रंग दिया है तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप लोगों को नंबर नहीं मिलेगा। जी हाँ, एक नंबर भी नहीं मिलेगा। अगर आप डबल गोला रंग दिए हैं तो एक भी नंबर नहीं मिलने वाला है, डायरेक्ट गलत। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला जो मिस्टेक है वो ये है कि बुकलेट या फिर ओ ओ एम आर नंबर लिखना भूल गए हैं। तो अगर आपने ये मिस्टेक किया है कि बुकलेट नंबर या फिर O O M R number लिखना भूल गए हैं तो फिर घबराने वाली कोई बात नहीं है, इसमें आप लोग को टेंशन नहीं लेना है, आप लोग का रिजल्ट आ जाएगा, पेंडिंग में नहीं जाएगा, ठीक है। क्योंकि बुकलेट नंबर या फिर ओ एम आर नंबर अगर आप नहीं लिखे हैं, लेकिन आप लोग का जो पेपर है वो तो गया है ना, आप लोग एग्ज़ाम दिए हैं ना, और उसके बाद से अगर आप बुकलेट नंबर हो या फिर ओ एम आर नंबर नहीं डालते हैं तो वो इनविजिलेटर का काम होता है चेक करना। चेक करने के बाद वो इनविजिलेटर साइन करता है कि आप सही से सब कुछ भरे हैं कि नहीं, ठीक है। तो अगर आप ये छोड़ दिए हैं तो फिर ये जो है यहाँ पर इनविजिलेटर को ढूंढा जाएगा, ठीक है। तो इससे आप लोगों को घबराने की ज़रूरत नहीं है। बुकलेट नंबर या फिर ओ एम आर नंबर अगर आप लिखना भूल गए हैं तो आप लोग का रिजल्ट आएगा, फंसेगा नहीं, पेंडिंग में नहीं जाएगा, बेशक आप लोग का रिजल्ट आ जाएगा। अगला जो मिस्टेक है वो ये है कि सिग्नेचर करना भूल गए। तो अगर आप सिग्नेचर करना भूल गए हैं तो भी यहाँ पर आप लोग को घबराने वाली कोई बात नहीं है। आप लोग घबराइए मत, आराम से टेंशन फ्री रहिए, आप लोग का रिजल्ट पेंडिंग में नहीं जाएगा, बेशक आप लोग का रिजल्ट आएगा। क्योंकि अगर आप सिग्नेचर नहीं किए हैं तो यहाँ पर भी गलती इनविजिलेटर की है। जो सिग्नेचर करता है वो खुद देखता है कि स्टूडेंट साइन किया है कि नहीं किया है। अगर स्टूडेंट साइन नहीं किया रहता है तो फिर वो बुलवा कर और जिसका भी मतलब वो पेपर रहता है ओ एम आर शीट या फिर आंसर शीट, उससे उस पर साइन करवाता है। तो अगर आप इस सिग्नेचर करना भूल गए हैं तो वहाँ पर इनविजिलेटर का तो साइन है, तो एक तरह से वो सबसे बड़ा प्रेजेंटी है कि इनविजिलेटर का तो साइन है ना, इससे डायरेक्ट जाहिर हो रहा है कि आप प्रेजेंट थे एग्ज़ाम हॉल में, आप उपस्थित थे और एग्ज़ाम दिए थे, और यहाँ तक कि आप एग्ज़ाम देने गए थे और आप लोगों का जो पेपर है वो चला गया है। तो ये सबसे बड़ा प्रेजेंटी दिखा देता है इनविजिलेटर का सिग्नेचर ही। तो अगर आप सिग्नेचर नहीं किए हैं तो घबराने वाली कोई बात नहीं है, ठीक है। आप लोग का रिजल्ट आएगा, पेंडिंग में नहीं जाने वाला है। अगला जो आखिरी मिस्टेक है वो ये है कि अटेंडेंस बनाना भूल गए। जो बीच में अटेंडेंस आता है बनाने के लिए, जहाँ पर आप लोगों को सिग्नेचर वगैरह करना रहता है, प्रेजेंट ही दिखाना रहता है, तो अगर वो अटेंडेंस बनाना भूल गए हैं फिर भी आप लोगों को टेंशन नहीं लेना है, घबराने वाली कोई बात नहीं है, आप लोगों का रिजल्ट पेंडिंग में नहीं जाएगा। क्योंकि अटेंडेंस बनवाने वाले का काम होता है अटेंडेंस बनवाना। तो अगर आप अटेंडेंस बनवाना बनाना भूल गए हैं तो आप यहाँ तक कि इनविजिलेटर का तो साइन होगा आप लोगों की कॉपी पर, वही जैसा कि मैं आप लोगों को बताई वही सबसे बड़ा प्रेजेंटी का सबूत है कि आप प्रेजेंट थे, क्योंकि इनविजिलेटर का सिग्नेचर है, ठीक है। तो अगर आप अटेंडेंस बनाना भूल गए हैं तो ये अटेंडेंस बनवाने वाले से पूछा जाएगा, उसको पकड़ा जाएगा। अब आराम से आप लोग रहिए, इन सभी दसों सवालों का, दसों मिस्टेक, दसों प्रॉब्लम का मैं सोल्यूशन बता दी। I hope आप लोग को समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो एक बार फिर से कह रही हूँ तो लाइक बनता है, समझ में आया है, समझ में आया है तो आप लोग लाइक करके जाहिर करें कि हाँ हमें समझ में आ गया है, ठीक है ना। बस आप लोग संतुष्टि से अपना काम कीजिए और उसके बाद से जब एग्ज़ाम हो जाता है तो फिर बाद में ये नहीं सोचा जाता है, मतलब आप अपना जो पास्ट में हुआ उसको सोचकर आप अपना फ्यूचर क्यों ख़राब करें, अपना प्रेजेंट क्यों ख़राब करें। अब आप लोगों का एग्ज़ाम हो गया, वो बदल तो नहीं सकता है, उसको आप चेंज तो नहीं कर सकते, वापस पास्ट में जाकर आप उसको बदल नहीं सकते हैं, तो इस वजह से पास्ट के बारे में सोचना ज़रूरी नहीं है, उससे आपका प्रेजेंट और फ्यूचर ख़राब होगा। अभी तक आप लोगों ने वीडियो को शेयर नहीं किया है तो ये बहुत गलत बात है। जितना ज़्यादा हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि कोई भी स्टूडेंट इन सभी प्रॉब्लम में से किसी भी एक प्रॉब्लम से होकर गुजर रहा होगा तो उसको हंड्रेड परसेंट सोल्यूशन आज के इस वीडियो को देखकर मिल जाने वाला है और उसका टेंशन हमेशा के लिए दूर हो जाने वाला है। और कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ हमें चीज़ें समझ में आ गई है, ताकि हमें भी सेटिस्फिकेशन मिले कि आप लोगों को हमारी बातें समझ में आई है। और कोई भी डाउट है, किसी भी तरह का कोई क्वेश्चन है, सवाल है, प्रश्न है, तो कमेंट में लिखकर पूछ लीजिए। हम लोग अगले Sunday talk में मिलेंगे अगले नए नए क्वेश्चन के साथ। मतलब इस वीक में जितने भी डाउट, जितने भी क्वेश्चन आप लोगों के तरफ से पूछे जाएंगे कमेंट बॉक्स में, उन सभी कमेंट, वो सभी कमेंट जो हमारे कमेंट बॉक्स में आते हैं उन सभी कमेंट को पिक करके और आप लोग के सभी सवालों का जवाब देने के लिए मैं फिर अगले Sunday talk में मिलूंगी, Sunday talk के वीडियो में। तो आप लोग अगले Sunday talk का इंतज़ार कीजिए और जो भी सवाल आप लोगों को पूछना है कमेंट में लिखकर पूछ लीजिए, ठीक है। हो सकता है कि आपके सवालों का जवाब अगले Sunday talk में मिल जाए, ठीक है। और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए होंगे, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे होंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो या फिर लाइव क्लास हो, नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। इतना अच्छा बात बताई, लाइक शेयर सब्सक्राइब वगैरह तो बनता ही है, ठीक है। तो फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।